आज हर व्यक्ति अपनी ताकत बढ़ाना चाहता है, शारीरिक ताकत बढ़ाना चाहता है, मानसिक ताकत बढ़ाना चाहता है, अपना वजन बढ़ाना चाहता है, शरीर मजबूत बनाना चाहता है, हड्डियां तक मजबूत करना चाहता है, इम्यूनिटी बढ़ाना चाहता है, तो कोई अपनी मर्दाना ताकत बढ़ाना चाहता है, सेक्स पावर यानी सेक्स टाइमिंग बढ़ाना चाहता है, कोई अपना स्पर्म काउंट यानी वीर्य बढ़ाना चाहता है, तो कोई वीर्य को गाढ़ा करना चाहता है। अगर आप भी ये सब करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी स्पेशल होने वाली है। आप सभी को मेरा नमस्कार, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहें। तो अब चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। दोस्तों आप शरीर में ताकत व शरीर को मजबूत बनाने के लिए सब कुछ करते हो, जैसे आप जिम जाते हो, वर्कआउट करते हो, देसी घी, काजू बादाम, केले का जूस, बादाम रगड़ा, दूध व हर तरह की अच्छी और महंगी चीज़ें खाते हैं। कुछ लोग दवाइयों के जरिए भी अपनी शारीरिक ताकत बढ़ाते हैं। कुछ लोग तो मर्दाना ताकत बढ़ाने के लिए व सेक्स टाइमिंग बढ़ाने के लिए वायग्रा जैसी दवाइयाँ भी खाते हैं, जो उन्हें गुप्त रूप से हानि पहुंचाती हैं। आपको दवाइयों के जरिए अपनी किसी भी प्रकार की ताकत नहीं बढ़ानी चाहिए। अब दवाइयाँ शरीर को नुकसान कैसे पहुंचाती हैं, ये टॉपिक थोड़ा बड़ा है। अगर आप जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर दीजिएगा, हम उस पर भी वीडियो बना देंगे। तो दोस्तों जिस ताकत को आप लोग मार्केट में ढूंढ रहे हो वो ताकत मार्केट में नहीं बिकती है। ताकत कोई चीज़ नहीं है जिसे आप लोग मार्केट से खरीद लें, बल्कि ताकत तो हमारे शरीर में बनती है। शरीर को बलवान, वजन बढ़ाना, मर्दाना ताकत, इम्यूनिटी, हर प्रकार की ताकत हमारा शरीर बनाता है। दोस्तों शरीर में ताकत बढ़ाने के लिए जो सबसे ज़रूरी है, जिसके बिना आपका शरीर मजबूत नहीं हो सकता, फिर चाहे आप देसी घी, दूध, काजू बादाम जैसा कुछ भी खाएं, आपका शरीर मजबूत नहीं बनेगा। तो दोस्तों शरीर में ताकत बढ़ाने के लिए जो सबसे ज़रूरी है वो है मजबूत और अच्छा डाइजेशन, यानी पाचन तंत्र बहुत मजबूत होना चाहिए। अगर आप अपना पाचन तंत्र मजबूत और ठीक करना चाहते हैं तो हमने उस पर भी वीडियोस बना रखे हैं। हमने पेट की बीमारियों के ऊपर काफ़ी वीडियोस बनाए हैं और आगे भी बनाते रहेंगे। आप उन वीडियोस को देखिए, जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपका डाइजेशन स्ट्रॉन्ग है और बिल्कुल ठीक है तो आपको पानी भी अद्भुत ताकत देगा और सूखी रोटी भी आपका वजन बढ़ाएगी।
फिर चाहे आप कुछ भी खाएं वो आपको लगेगा। किंतु अगर आपका डाइजेशन वीक है, आपका पाचन तंत्र कमज़ोर है, तो आप देसी घी, दूध जैसा कुछ भी खाओ वो आपके शरीर को नहीं लगेगा, क्योंकि जो पचेगा वही शरीर को लगेगा। इसलिए पहले आप अपने पाचन तंत्र पर ध्यान दीजिए और अगर वो कमज़ोर है तो उसे ठीक कीजिए। हमने पाचन तंत्र पर वीडियोस बना रखे हैं, आप उन्हें ध्यानपूर्वक देखिए और उन पर अमल कीजिए। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो और ये जानकारी दोनों अच्छी लगी होंगी और आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी। तो दोस्तों, अब हमें आज्ञा दीजिए।